खबर जबलपूर से हैं जहां खितौला के स्यामसुंदर कॉलेज में पढ़ाई करने वाले स्रिष्टी सेन की सड़क हाथसे में मौत हुगई सिर में पाइप लगने के कारण स्रिष्टी की मौत हुई है हाथसे के बाद उन्हीं इलाज की लिनेजदी की अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टर नियुने मौत घोसित कर दिया स्रिष्टी सेकंड एर की स्टूडेंट है वह अपने मौसेरे भाई के साथ पर इच्छा देने गई थी पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक स्रिष्टी का मोबाईल बंद आ रहा था वह अपने दोस्त के साथ बाईक से घर जा रही थी रास्ते में सड़क हाथ से मिगहल हो गई अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई मृतिकाच हात्तरा के परिजन ने मामले को संदिक्द बताते हुई हत्या का आरोप लगाया है खितवला पुलिस ने सबको पीम कराया तो चोट लगने से मौत होने के तथे सामने आये है गाउ में ही रहने वाले अब इसे काची ने फोन किया और बताया कि वह स्रिष्टी को बाइक में कॉलेज से घर ला रहा था रास्ते में एक ब्रक्ती बाइक से पाइप ला रहा था पाइप स्रिष्टी के सिर में लगी और वह बाइक से गिर कर खायल हो गई इसके बाद वाया उसे ही अस्पतार ले गया जहां डॉक्टर ने जाज के बाद सेम्रित घोसित कर दिया बिराट 24 के लिए जबलपूर से सुनेल सेन की रिपोर्ट